नमस्ते दोस्तों, welcome back to stock info. आज हम लोग इंडिया का top ten high growth company लेकर डिस्कस करने वाले हैं, जिस कंपनी का बिजनेस के अंदर लास्ट फाइव ईयर से कंटिन्यूसली एक ह्यूज ग्रोथ देखने को मिल रहा है। उसके साथ ही F I I that means foreign investor and D I I that means Indian mutual fund भर भर की इस कंपनी को बाइंग करे। प्लस हर एक कंपनी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, दैट्स इस कंपनी को आप लॉन्ग टाइम के लिए वॉच कर सकते हो। एंड ये वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाला है बिकॉज यहाँ पे हर एक कंपनी को लेकर डिटेल्स में कवर किया गया है। दैट मीन्स ये वीडियो देख के आप खुद ही डिसाइड कर सकते हो इस कंपनी के अंदर आपको निवेश करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर तीन पर निकल के आता है कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड, जो इंडिया के एक leading agri solution provider company है। कंपनी मेनली फार्म वैल्यूएशन के लिए जो जो सर्विस एंड प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट होता है जो यही कंपनी प्रोवाइड करते हैं। और ये कंपनी इंडिया छोड़ के इंडिया बाहर में भी प्रेजेंट है। इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे twenty eight thousand eight hundred fifty nine crore निकल कर है। यहाँ पर कंपनी का सेल ग्रोथ देखोगे तो लास्ट फाइव ईयर से कंपनी का बिजनेस के अंदर twenty one point seven percent से सेल ग्रोथ होते हुए दिख रहा है। और लास्ट फाइव ईयर से नेट प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो जो यहाँ पे twenty three point six percent से नेट प्रॉफिट ग्रोथ होते हुए दिख रहा है। एंड इसके साथ अगर EPS that means earning per share growth देखोगे तो जो यहाँ पे लास्ट फाइव ईयर्स में twenty three point five percent से ग्रोथ होते हुए दिख रहा है, जो कि बहुत ही ह्यूज ग्रोथ देखने को मिल रहा है। एंड इसके साथ ही यहाँ पर अगर इंपॉर्टेंट इशू देखा जाए तो जैसे R O E return on equity last five years में निकल कर है twenty seven point two percent. Return on equity means क्या होता है, जो पैसा आप इस पर निवेश कर रहे हो उसको यूटिलाइज करके कंपनी कितने प्रॉफिट जनरेट करते हैं उसको बोलते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी। एंड यहाँ पे लास्ट फाइव ईयर्स से कंटिन्यूसली twenty seven point two percent यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। एंड उसके साथ ही R O C that means return on capital employed देखा जाए तो यहाँ पे थर्टी वन परसेंट निकल कर है, जो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज है। Return on capital employ means जो पैसा आप इस पर निवेश कर रहे हो वो पैसा प्लस कंपनी के पास टोटल जो बोरोइंग है वो पैसा प्लस कंपनी के पास टोटल जो रिजर्व पड़े हुए है, तीनों को कंपनी यूटिलाइज करके कितना प्रॉफिट जनरेट करते हैं उसको इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे थर्टी वन परसेंट प्रॉफिट अर्न कर है, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसके साथ ही यहाँ पे अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो only zero point zero five plus के डेट टू इक्विटी है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास seven thousand eight hundred seventy eight crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। दैट मीन्स एक डेट फ्री कंपनी आप बोल सकते हो। इसके साथ ही यहाँ पे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो जहाँ पे प्रोमोटर का होल्डिंग दिख रहा है fifty seven point four percent, F I that means foreign investor का होल्डिंग दिख रहा है seven point fifty six percent and D I that means Indian mutual fund का होल्डिंग दिख रहा है ट्वेंटी पॉइंट सिक्स परसेंट। तो huge F I and D I का होल्डिंग ह्यूज देखने को मिल रहा है, जो बहुत ही अच्छा माना जाता है। एंड इसके साथ ही इस कंपनी का और एक प्लस पॉइंट है, इस कंपनी का PEG ratio that means price earning to growth ratio जो यहाँ पे वन से कम दिख रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स टू वन दिख रहा है। दैट मीन्स ये कंपनी भी अंडर वैल्यू में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। तो इस कंपनी को आप लॉन्ग टाइम के लिए वॉच कर सकते हो। देन नंबर नाइन पे निकल कर आते हैं टाटा ग्रुप का टाइटन कंपनी, जो इंडिया का मोस्ट रेस्पेक्टेड लाइफस्टाइल कंपनी है। कंपनी मेनली आईवेयर के अंदर, वॉच सेगमेंट के अंदर, ज्वेलरी सेगमेंट के अंदर एंड अदर बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व है।
इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे two lakh sixty four thousand two hundred thirty two crore का है, दैट मीन्स एक लार्ज कैप कंपनी है। एंड यहाँ पे बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर है जिसको लगता है लार्ज कैप में यहाँ पे रिटर्न नहीं मिलते, उसके लिए मैं यहाँ पे कंपनी का रिटर्न दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप नीचे आओगे तो स्क्रीनर के ऊपर आप देखने को मिल जाएगा कंपनी का शेयर प्राइस एवरेज अगर देखोगे तो यहाँ पे लास्ट टेन ईयर पे twenty seven percent C G R से रिटर्न दिया है, लास्ट फाइव ईयर्स में twenty eight percent C G R से रिटर्न दिया है, एंड लास्ट थ्री ईयर्स के अंदर देखोगे तो यहाँ पे forty one percent C G R से रिटर्न दिया है, एंड लास्ट वन ईयर के अंदर twenty eight percent C G R से रिटर्न दिया इन्वेस्टर को। तो लार्ज कैप में भी पैसा बनता है, ये नहीं कि लार्ज कैप कंपनी यहाँ पे पैसा नहीं देता है। इस कंपनी का अगर सेल ग्रोथ देखोगे तो लास्ट फाइव ईयर्स में कंपनी का बिजनेस के अंदर ट्वेंटी पॉइंट थ्री परसेंट से सेल ग्रोथ होता है दिखा है। उसके साथ ही अगर प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो जो यहाँ पे twenty three point nine percent से प्रॉफिट ग्रोथ होता है दिखा है। अदर अगर यहाँ पे ईपीएस ग्रोथ देखोगे तो that means earning per share growth जो यहाँ पे twenty three point nine percent से ग्रोथ होते हुए दिख रहा है, तो ह्यूज ग्रोथ देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही अगर इंपॉर्टेंट इश्यू देखा जाए तो जैसे आर ओ ई जो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज निकल कर है twenty four point five percent and R O C जो यहाँ पे लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज निकल कर है ट्वेंटी टू परसेंट। और इसके साथ अगर डेट इक्विटी देखा जाए तो जो only zero point seventy nine lakhs का है डेट इक्विटी। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास eleven thousand seven hundred sixty two crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। यहाँ पर अगर सेलिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रोमोटर का होल्डिंग है fifty two point nine percent, F I I that means foreign investor के पास है eighteen point five percent, D I I that means Indian mutual fund यहाँ पे होल्ड करते हैं टेन पॉइंट फाइव परसेंट। एंड यहाँ पे पेग रेशियो देखोगे तो थ्री पॉइंट फोर्टी निकल कर है, दैट मीन्स हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड होते दिख रहा है। एंड यहाँ पे ज़्यादा कंपनी आपको हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड होते दिखेगा बिकॉज एक हाई ग्रोथ कंपनी कभी भी आपको सस्ता नहीं मिलता है, बहुत ही रेयर ऐसा कंपनी होता है जो सस्ते में मिले हाई ग्रोथ है। देन नंबर एट पे निकल करते हैं विनीति ऑर्गेनिक का नाम, जो स्पेशलिटी केमिकल के अंदर काम करता है एंड कंपनी अपने इंडस्ट्री के अंदर एक लीडिंग पोजीशन बिलोंग करते हैं। इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे eighteen thousand six hundred seventy nine crore का निकल कर है, दैट मीन्स एक मिड कैप कंपनी फ्यूचर में जाके इजीली लार्ज कैप बनने का प्रोबेबिलिटी रहता है। एंड इस कंपनी का सेल ग्रोथ देखा जाए तो लास्ट फाइव ईयर से twenty three point four percent से सेल ग्रोथ होते हुए दिखा है। एंड यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो जो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स परसेंट से प्रॉफिट ग्रोथ होते हुए दिखा है। एंड ईपीएस ग्रोथ जो यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स परसेंट होते हुए दिख रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। यहाँ पर अगर इंपॉर्टेंट इश्यू देखा जाए तो जैसे return on equity R O E last five years का एवरेज मेंटेन किया twenty three point four percent, R O C जो यहाँ पे मेंटेन किया thirty one point two percent. And यहाँ पे अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो डेट टू इक्विटी यहाँ पे जीरो है, that means debt free company है। इसके साथ ही कंपनी के पास रिजर्व भी अच्छा खासा पड़ा हुआ है, two thousand two hundred zero nine crore का यहाँ पे रिजर्व भी पड़ा हुआ है। और यहाँ पे अगर पोर्ट होल्डिंग देखा जाए तो पोर्ट होल्डिंग seventy four point one percent निकल कर है। And F I that means foreign institute का होल्डिंग देखा जाए तो जो यहाँ पे फोर पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट निकल कर है। And D I that means Indian mutual fund का होल्डिंग यहाँ पे एट पॉइंट इलेवन परसेंट निकल कर है। देन नंबर सेवन पे निकल करता है सोलर इंडस्ट्री लिमिटेड, जो कमोडिटी केमिकल के अंदर काम करते हैं एंड वर्ल्ड वाइज एक लीडिंग प्लेयर है।
इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे thirty four thousand one hundred sixty nine crore निकल कर है। यहाँ पर सेल ग्रोथ देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस के अंदर ट्वेंटी नाइन परसेंट से सेल ग्रोथ होते हुए दिखा है। उसके साथ ही यहाँ पे अगर नेट प्रॉफिट को देखा जाए तो जो यहाँ पे twenty eight point one percent से नेट प्रॉफिट ग्रोथ होते हुए देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही अगर ईपीएस को that means earning per share growth देखोगे तो जो यहाँ पे ट्वेंटी एट परसेंट से ग्रोथ होते हुए दिख रहा है। एंड इस कंपनी का इंपॉर्टेंट रेशियो देखा जाए तो जैसे आर जो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज निकल कर है twenty five point two percent and यहाँ पर अगर आर ओ सी देखा जाए तो जो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज मेंटेन किया है कंपनी twenty six point five percent जो कि बहुत ही हेल्दी माना जाता है। इस कंपनी का डेट टू इक्विटी निकल कर है zero point forty six lakh का ओनली। अदर यहाँ पर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास two thousand five hundred ninety two crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। एंड इस कंपनी का प्रमोटर होल्डिंग देखा जाए तो सेवेंटी थ्री पॉइंट टू परसेंट का प्रमोटर का होल्डिंग है। F I I that means foreign investor का होल्डिंग है five point seventy four nine percent. D I that means Indian mutual fund का अगर होल्डिंग देखा जाए तो यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट का होल्डिंग देखने को मिला है, जो बहुत ही अच्छे होल्डिंग देखने को मिला है। देन नंबर सिक्स पे निकल करते हैं वेस्ट कोस्ट पेपर मिल, जो इंडिया का oldest and largest paper producer company है। इस कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है three thousand one hundred eighty four crore, that means एक स्मॉल कैप कंपनी है, फ्यूचर में जाके इजीली मिड कैप और लार्ज कैप बढ़ने का प्रोबेबिलिटी रखता है। इस कंपनी का सेल ग्रोथ देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस के अंदर लास्ट फाइव ईयर्स से twenty three point five percent से सेल ग्रोथ होते दिखा है। एंड यहाँ पर नेट प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो जहाँ पे thirty three point nine percent से नेट प्रॉफिट ग्रोथ होते हुए दिखा है, जो कि बहुत ही अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। एंड इस कंपनी का इंपॉर्टेंट इशू देखा जाए तो जैसे आर ओ ई जो लास्ट फाइव ईयर्स से मेंटेन किया twenty six point two percent and R O C जो यहाँ पे twenty nine point five percent maintain करते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही हेल्थी माना जाता है। एंड इस कंपनी का डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो only zero point zero nine lakh का है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास two thousand five hundred sixty eight crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। एंड इस कंपनी का शेयरहोल्डिंग पैटर्न देखोगे तो प्रमोटर होल्डिंग है fifty six point five percent, F I I that means foreign investor यहाँ पे इस कंपनी का होल्ड करते हैं seven point thirty eight percent, D I I that means Indian mutual fund hold करते हैं सेवन पॉइंट एटीन परसेंट। तो एफ I D I का अच्छा होल्डिंग देखने को मिल रहा है। एंड इस कंपनी का और एक प्लस पॉइंट है, इस कंपनी का पीक रेशियो वन से कम है, जीरो पॉइंट टेन निकल कर है, दैट मीन्स एक अंडर वैल्यू देखने को मिल रहा है। देन नंबर फाइव पे निकल करते हैं स्टाइलम इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो इंडिया के एक लीडिंग लैमिनेट मैन्युफैक्चर कंपनी है। कंपनी इंडिया छोड़ के इंडिया बाहर में प्रेजेंट है एंड अपनी इंडस्ट्री के अंदर एक मार्केट लीडिंग पोजीशन बिलोंग करते हैं। इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो पे two thousand eight hundred two crore निकल कर है, दैट मीन्स एक स्मॉल कैप कंपनी, फ्यूचर में जाके इजीली मिड कैप और लार्ज कैप बढ़ने की प्रोबेबिलिटी रहता है। इस कंपनी का बिजनेस के अंदर सेल ग्रोथ देखा जाए तो लास्ट फाइव ईयर्स से twenty two point nine percent से सेल ग्रोथ होते दिखा है। अदर डेबिया का नेट प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो कंपनी का बिजनेस के अंदर thirty seven point five percent से प्रॉफिट ग्रोथ होते दिखा है। And EPS that means earning per share growth देखोगे तो जो यहाँ पे थर्टी सिक्स पॉइंट फोर परसेंट से ग्रोथ देखने को मिला है, जो कि ह्यूज ग्रोथ देखने को मिला है। इस कंपनी का अगर इंपोर्ट रेशियो देखा जाए तो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज आर ओ ई जो मेंटेन किया है company twenty two point four percent and R O C maintain किया है twenty four percent.
एंड यहाँ पर अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो यहाँ पे zero point zero nine lakh का है ओनली। अदर यहाँ पर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास फोर हंड्रेड फोर करोड़ का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। दैट मीन्स फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। एंड इस कंपनी का शेयरहोल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग है fifty four point zero six percent. Other यहाँ पर अगर एफ आई का होल्डिंग देखा जाए तो जो यहाँ पे थ्री पॉइंट फिफ्टीन परसेंट का एफ आई का होल्डिंग है। And D I that means Indian mutual fund का होल्डिंग देखा जाए तो जो यहाँ पे थर्टीन परसेंट निकल कर है। तो इंडियन म्यूचुअल फंड यहाँ पे बहुत ही अच्छा होल्ड करके रखे हुए हैं। एंड इस कंपनी का और एक प्लस पॉइंट है, इस कंपनी का पेग रेशियो वन से कम दिख रहा है, दैट मीन्स एक अंडर वैल्यू कंपनी बोल सकते हो। देन नंबर फोर पे निकल करते हैं गुजरात गैस लिमिटेड, जो गवर्नमेंट अंडरटेकिंग कंपनी है। Company mainly natural gas business के अंदर इन्वॉल्व है एंड इंडिया के एक लीडिंग प्लेयर है। इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे thirty two thousand two hundred eighty six crore निकल कर है। एंड इस कंपनी का बिजनेस के अंदर ग्रोथ देखोगे तो लास्ट फाइव ईयर्स से कंपनी का सेल ग्रोथ हुआ है twenty two point one percent से, प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है थर्टी एट पॉइंट सेवन परसेंट से एंड ईपीएस ग्रोथ हुआ है थर्टी एट पॉइंट सेवन परसेंट से, जो बहुत ही ह्यूज एक प्रॉफिट को देखने को मिल रहा है। यहाँ पर कंपनी के इंपॉर्टेंट इशू देखा जाए तो लास्ट फाइव ईयर्स का एवरेज रिटर्न ऑन इक्विटी जो मेंटेन किया है twenty eight point six percent and R O C maintain किया है ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू परसेंट, तो बहुत ही अच्छा healthy R O and R O C देखने को मिल रहा है। इसके साथ इस कंपनी का डेट टू इक्विटी देखा जाए तो जो only zero point zero two lakh का है, अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास thousand eight hundred fifty eight crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। दैट मीन्स एक डेट फ्री कंपनी बोल सकते हो। प्लस इस कंपनी का शेयरहोल्डिंग पैटर्न देखोगे तो जहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग है sixty point nine percent, F I का होल्डिंग है four point forty seven percent and D I का होल्डिंग है थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट। तो इंडियन म्यूचुअल फंड यहाँ पे बहुत ही अच्छा होल्डिंग देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही कंपनी का पेग रेशियो यहाँ पे वन से कम देखने को मिल रहा है, दैट मीन्स अभी एक अंडर वैल्यू में ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। देन थर्ड नंबर पे निकल करते हैं जिंदल स्टीलनेस लिमिटेड, जो इंडिया का one of the leading stainless steel manufacture company है। इस कंपनी का मार्केट कैप देखा जाए तो जो यहाँ पे thirty thousand six hundred three crore निकल कर है। एंड यहाँ पर सेल ग्रोथ देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस के अंदर twenty five point one percent से सेल ग्रोथ देखने को मिला है लास्ट फाइव ईयर्स से। एंड यहाँ पे प्रॉफिट को देखा जाए तो forty three point five percent से प्रॉफिट को देखने को मिला है लास्ट फाइव ईयर्स से कंटिन्यू, तो ह्यूज एक प्रॉफिट को देखने को मिला है। इसके साथ ही EPS that means earning per share growth भी यहाँ पे अच्छा खासा देखने को मिला है twenty eight point eight percent. और इस कंपनी का इंपॉर्टेंट इशू देखा जाए तो जैसे R O E last five years से कंपनी मेंटेन किया है twenty point seven percent and R O C maintain किया है twenty one point five percent last five years से, तो healthy R O and R O C देखने को मिल रहा है। इसके साथ अगर डेट टू इक्विटी देखा जाए तो कंपनी के पास only zero point thirty three lakh का डेट है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास eleven thousand seven hundred sixty six crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है, तो एक डेट फ्री कंपनी बोल सकते हो। इस कंपनी का शेयरहोल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर का होल्डिंग है fifty seven point nine percent, F I I that means foreign investor का होल्डिंग है twenty two point two percent and D I का होल्डिंग है यहाँ पे सिक्स पॉइंट जीरो वन परसेंट। तो यहाँ पे एफ आई का होल्डिंग देख सकते हो बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। एंड इस कंपनी का पेग रेशियो भी यहाँ पे वन से कम देखने को मिला है, जीरो पॉइंट थर्टी फोर देखने को मिला है। दैट मीन्स अभी भी एक अंडर वैल्यू में ट्रेड होते हुए दिख रहा है, जो कि लॉन्ग टाइम बाय के लिए बहुत ही अच्छा एक अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रहा है। देन नंबर सेकंड पे निकल करते हैं फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्री लिमिटेड, जो केमिकल इंडस्ट्री के अंदर मेरे सबसे फेवरेट कंपनी है। Company mainly oleo based chemical manufacture करते हैं, जिसका यूजेस फूड इंडस्ट्री के ऊपर, प्लास्टिक इंडस्ट्री के ऊपर, कॉस्मेटिक के ऊपर, कोटिंग के ऊपर and other speciality application and various industry के अंदर यूजेस होता है।
इसके अगर रैंकिंग देखा जाए तो इंडिया पे टॉप रैंकिंग के अंदर पड़ते हैं एंड ग्लोबली देखा जाए तो ग्लोबली टॉप सिक्स कंपनी के अंदर इसका नाम आता है। तो अपनी इंडस्ट्री के अंदर एक लीडिंग पोजीशन बिलोंग करते हैं। इस कंपनी का अगर मार्केट कैप देखा जाए तो यहाँ पे 14,434 करोड़ निकल कर है। दैट मीन्स अब एक मिड कैप कंपनी है, फ्यूचर में जाके इजीली लार्ज कैप बढ़ने का प्रोबेबिलिटी रहता है। इस कंपनी का सेल को देखा जाए तो कंपनी का बिजनेस के अंदर 28.7% से सेल को देखने को मिला है लास्ट फाइव ईयर्स से। अगर नेट प्रॉफिट को देखोगे तो जो यहाँ पे 45.4% से प्रॉफिट को देखने को मिला है, जो ह्यूज एक प्रॉफिट को देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही यहाँ पर अगर इंपॉर्टेंट रेशियो देखा जाए तो जैसे आर ओ ई जो लास्ट फाइव ईयर्स में एवरेज मेंटेन किया thirty four point four percent and R O C जो मेंटेन किया है forty three point four percent, जो बहुत ही हेल्दी माना जाता है। इसके साथ अगर डेट इक्विटी देखा जाए तो कंपनी के पास ओनली zero point zero two lakh का डेट है। अदर अगर रिजर्व देखा जाए तो one thousand five hundred twenty six crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है। और इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर होल्डिंग है seventy five percent, F I I that means foreign investor यहाँ पे होल्ड करते हैं three point seventy eight percent and D I I that means Indian mutual fund hold करते हैं ट्वेल्व पॉइंट टू परसेंट। तो ह्यूज एक इंडियन म्यूचुअल फंड इस कंपनी को होल्ड करते हैं। एंड इसके साथ ही इस कंपनी का और एक प्लस पॉइंट है, इस कंपनी का अगर पेग रेशियो देखोगे तो जो यहाँ पे वन से कम निकल कर है, जीरो पॉइंट फिफ्टी वन निकल कर है, दैट मीन्स अब एक अंडर वैल्यू में देखने को मिल रहा है। एंड इसके साथ ही कंपनी का शेयर प्राइस में बहुत ही अच्छा करेक्शन देखने को मिला है, दैट मीन्स बहुत ही अच्छा डिस्काउंट प्राइस में देखने को मिल रहा है। कंपनी का शेयर प्राइस एक टाइम में seven thousand three hundred twenty nine rupees तक पहुंच गए थे एंड अभी देखोगे तो four thousand seven hundred eight rupees में देखने को मिल रहा है। बिकॉज ऑफ द ग्लोबली देखोगे तो केमिकल इंडस्ट्री के अंदर करेक्शन देखने को मिला है, दैट्स वाई इस कंपनी के अंदर भी एक करेक्शन देखने को मिला है। ऐसे में ज़्यादातर रिटेल इन्वेस्टर क्या करते हैं, सेल करके निकल जाते हैं पैनिक करके, बट यहाँ पे भी सेल करने का टाइम नहीं है, यहाँ पे अभी एकोमुलेट करने का टाइम है, बिकॉज कंपनी का बिजनेस के अंदर ह्यूज ग्रोथ देखने को मिल रहा है, ग्लोबली एक लीडिंग कंपनी है, plus F I D I के भी अच्छे होल्डिंग है, फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो इस कंपनी को अगर यहाँ पे एकोमुलेट करोगे, यहाँ पे परचेस करोगे तो, तो फ्यूचर में जाके बहुत ही अच्छे एक रिटर्न आपको मिल सकता है। फाइनली नंबर वन पे निकल करते हैं एफएल इंडिया लिमिटेड, जो एक ग्लोबली टेक्नोलॉजी कंपनी है। इस कंपनी का बिजनेस को लेकर मैं डिटेल्स पर डिस्कस कर चुका हूँ। अब अगर इस कंपनी के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हो तो आप वो वीडियो वॉच कर सकते हो। इस कंपनी का मार्केट कैप निकल कर है thirteen thousand nine hundred fifty five crore, that means अब एक मिड कैप कंपनी है, फ्यूचर में जाके इजीली लार्ज कैप बनने का प्रोबेबिलिटी रहता है। और इस कंपनी को नंबर वन रखने का बस एक ही रीजन है, कंपनी का ग्रोथ। यहाँ पर कंपनी का सेल ग्रोथ देखोगे तो लास्ट फाइव ईयर्स में कंपनी के बिजनेस के अंदर fifty three point seven percent से सेल ग्रोथ होते हुए दिख रहे हैं। एंड नेट प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो जहाँ पे fifty four point four percent से प्रॉफिट ग्रोथ भी होते हुए दिख रहा है। इसके साथ अगर ईपीएस ग्रोथ देखोगे तो ईपीएस ग्रोथ भी यहाँ पे fifty one point six percent से ईपीएस भी ग्रोथ होते हुए दिख रहा है, जो ह्यूज एक ग्रोथ देखने को मिल रहा है कंपनी का बिजनेस के अंदर। दैट्स इस कंपनी को नंबर वन पे रखा गया है। इसके साथ ही इस कंपनी का इंपॉर्टेंट रेशियो देखा जाए तो जैसे आर ओ ई जो लास्ट फाइव ईयर्स में मेंटेन किया है twenty seven point four percent and R O C जो लास्ट फाइव ईयर्स में मेंटेन किया है ट्वेंटी एट पॉइंट वन परसेंट, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसके साथ अगर डेट इक्विटी देखा जाए तो कंपनी के पास only zero point zero seven lakh के देते हैं। अदर यहाँ पर रिजर्व देखा जाए तो कंपनी के पास one thousand four hundred thirty eight crore का रिजर्व भी पड़ा हुआ है।
इसके साथ अगर शेयर पैटर्न देखा जाए तो प्रोमोटर का होल्डिंग है fifty nine point nine percent and F I का होल्डिंग है nine point ninety seven percent and D I का भी होल्डिंग है थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट। तो एफ I D I का बहुत ही अच्छे होल्डिंग देखने को मिल रहा है, जो कि अच्छा माना जाता है। तो ये हो गया टोटल दस कंपनी जिस कंपनी का बिजनेस के अंदर ह्यूज ग्रोथ देखने को मिला है। उसके साथ ही कंपनी फंडामेंटल भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, प्लस एफ I भी भर भर के बाइंग करे। तो इस कंपनी को आप लॉन्ग टाइम के लिए वॉच कर सकते हो। बट बी केयरफुल, ये video only for education purpose है, मेरे तरफ से कोई भी बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है।